Hello friends, welcome to my channel KK Tech. आज मैं लाया हूँ आपके लिए स्टैनली की हीट गन। ये मैंने एक साल पहले परचेस किया था लगभग छः सौ पच्चीस रुपये में अमेजोन से। अभी ये आपको 600 से 800 रुपये में ऑनलाइन गूगल पे सर्च करेंगे तो कहीं भी मिल जाएगी। फिलहाल फ्लिपकार्ट पे ये 600 से 700 रुपये के प्राइस रेंज में अवेलेबल है और अमेजोन पे ये अभी फिलहाल 1295 में अवेलेबल है। मैं इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों ये है अपनी Stanley 69 G R twenty B plastic glue pro trigger feed hot melt glue gun. हाँ तो दोस्तों इसकी सिक्स मंथ्स की वारंटी आती है, मेड इन चाइना है। और जैसे ही इसको हम प्लग करते हैं इसको तीन से चार मिनट लगते हैं फुल ऑप्टिमम टेम्परेचर पे आने के लिए। तीन से चार मिनट के बाद आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ये जो ट्रिगर फीड मैकेनिज्म है ये ग्लू का कंटिन्यू फ्लो इंश्योर करता है। ये जो स्टैंड है ये नोजल को कूल होने में हेल्प करता है, ऐसा साइडवेज मत रखिएगा। दोस्तों ये manufactured by Stanley Black and Decker है। ये अपना होम और प्रोफेशनल यूज़ के लिए बढ़िया है। देख सकते हो Stanley 40 watts 69 G R twenty glue gun. ये देखिए, wear safety glasses during use, operating voltage है 100 to 240, 40 watt 60 hertz, glue gun made in China. ये आपका कोई भी ऑब्जेक्ट जो आपको रिपेयर करना है या फिक्स करना है वो 60 सेकंड्स में आपका ऑब्जेक्ट कोई भी है वो जोड़ देगी। ये अपना होम एंड प्रोफेशनल यूज़ के लिए बढ़िया है दोस्तों। और इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में भी ये काफ़ी यूज़ होती है। कोई भी कनेक्टर वगैरह को सील करने के लिए, क्योंकि कनेक्टर निकल ना जाए उसके लिए ये कनेक्टर्स के ऊपर ज़्यादा यूज़ होती है। ये इसका वाटेज है 40 वाट्स। इसका ऑपरेटिंग टेम्परेचर ऑफ नोजल है 380 डिग्री फ़ारेनहाइट या 193 डिग्री सेंटीग्रेड। तो जब ये चालू हो, ये नोजल के एरिया में कभी आप टच मत कीजिए और गर्म ग्लू को भी टच मत कीजिए, नहीं तो हाथ आपका जल जाएगा। और दोस्तों ये made of high density plastic और मेटल मटेरियल से बनी है। इसमें जो ग्लू स्टिक यूज होती है 12 एम एम की मेंशन की हुई है, लेकिन आप 11 एम एम की परचेस कीजिएगा। 11 एम एम की ग्लू स्टिक इसमें परफेक्ट चलती है। दोस्तों इसमें मेन है कि आप ग्लू स्टिक अच्छी क्वालिटी का यूज़ कीजिएगा। मेन तो ग्लू स्टिक के ऊपर ही डिपेंड करता है। अच्छी क्वालिटी की ग्लू स्टिक यूज़ करेंगे तो आपको बॉन्डिंग पावर बहुत अच्छी मिलेगी। इसके ग्लू स्टिक्स का भी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा। वो चौदह स्टिक्स दो सौ चार रुपये में आती है। और फ्रेंड्स देखिए काफ़ी मजबूत प्लास्टिक से बनी है। इसमें एक ये स्टैंड भी दिया हुआ है रखने के लिए। आप देख सकते हो कॉर्ड की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, लेंथ भी काफ़ी है, लगभग डेढ़ मीटर की लेंथ है कॉर्ड की। और जब ये यूज़ में होती है तो आपको हमेशा इसे ऐसे प्लेस करना है, साइड वेज प्लेस नहीं करना है। जब भी ये यूज़ में रहती है, गर्म रहती है, तब आपको इस तरह यूज़ करना है। ये स्टैंड के ऊपर रखना है, सीधा रखना है। और देखिए जो ग्लू स्टिक है आपको इस तरह इसमें फीड कर देना है और इसे ट्रिगर दबाते हुए ये आगे चले जाएगी। और एक बात और ध्यान में रखिए, एक बार आपने ग्लू स्टिक इसके अंदर डाल दी तो उसको फिर से पीछे मत खींचेगा। ग्लू स्टिक एक बार लगाने के बाद इसको निकालना नहीं है, नहीं तो ये ट्रिगर फीड जो मैकेनिज्म है ये ख़राब हो जाएगा। ये देखिए मैंने इसमें ग्लू स्टिक पहले से लगा के रखी हुई है, देख सकते हो आप। और ये अपना फर्नीचर इंडस्ट्री के लिए wood particle board, M D F, laminate, foam और fabric, paper, book binding, shoes, windows को सील करने के लिए, टाइल्स को सील करने के लिए और बाथरूम फिक्सचर्स भी लगाने के लिए बहुत अच्छा है। इलेक्ट्रिकल इंसुलेशन और क्राफ्ट पर्पज़ के लिए भी बहुत अच्छा है दोस्तों। और दोस्तों ऐसी मार्केट में बहुत सारी ग्लू गन्स मिलती है अलग अलग ब्रांड की, दो सौ रुपये से स्टार्ट हो जाती है, लेकिन मैं बोलूँगा कि आप ये अच्छी ब्रांडेड ही परचेस कीजिए लॉन्ग लाइफ के लिए और सेफ्टी के लिए। जो लोकल एकदम आती है दो सौ रुपये की, वो आपकी तो पंद्रह दिन में या दस दिन में भी ख़राब हो सकती है। ग्लू गन्स तो बहुत सारे रेट्स में आती है, दो सौ से लेके चार हज़ार रुपये तक भी आती है, लेकिन मैंने बहुत रिसर्च करने के बाद ये स्टैनली की ग्लू गन परचेस की है, जो कि एक काफ़ी अच्छी चॉइस थी। एक साल से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है और मुझे लगता नहीं है अगले दस साल तक भी इसमें कोई प्रॉब्लम आएगा। हाँ तो ध्यान रखिएगा, ये बच्चों के हाथ में ना दीजिएगा, ये सिर्फ एडल्ट के यूज़ करने के लिए है और इसको अनअटेंडेंट मत रखिएगा। और दोस्तों जब भी ये गन आपके यूज़ में नहीं है तो इसका पावर कॉर्ड आप निकाल के रख दीजिएगा, कंटिन्यूस चालू रहती है, हीट होते रहती है। जैसे ही आपका काम हो जाए ये पावर कॉर्ड आप निकाल दीजिएगा या तो स्विच आप ऑफ कर दीजिएगा। और इसमें जो ग्लिटर वाली ग्लू स्टिक्स भी आती है क्राफ्ट के लिए, चाहे तो आप वो भी परचेस कर सकते हैं। हाँ तो अभी मैं आपको ये गन ऑपरेट करके दिखा देता हूँ थोड़ा। देखिए अभी इसे प्लास्टिक को जोड़ देते हैं। अब ये एक मिनट में सुपर स्ट्रांग हो जाएगा। देखिए एकदम सुपर स्ट्रांग हो गया, अब ये हिलेगा नहीं ज़रा भी, काफ़ी बहुत ही मजबूत बॉन्ड है। हाँ तो दोस्तों काफ़ी अच्छी ग्लू गन है, बेझिझक परचेस कर सकते हो। मेरा वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you for watching.